Hello friends, welcome to Exampur. साथियों, मैं कुलजीत आज फिर आपका आपके Examपुर में स्वागत करता हूं। साथियों, आज जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि आज मैं आपको current affair based static portion करवाऊंगा, तो मैं आज आपके पास current affair based static portion लेकर आया हूं। देखो, चुपचाप बैठ के करते रहे क्वेश्चन, स्टैटिक स्टैटिक करते रहे, लेकिन करंट भी तो तैयार करना है ना। तो पिछले चार पाँच दस दिनों में जितना करंट बेस्ड स्टैटिक के मेन मेन क्वेश्चन से वो पूरा निचोड़ निकाल कर आज मैं लेकर आया हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। तो जो जो बच्चे भी अभी तक नहीं आए हैं आ जाइए और आप लोग एक बार मिलके शेयर कर दीजिए। तो मैं हूं शुरू करने वाला क्लास। चलिए, पहला प्रश्न आपके सामने आता है, प्रधानमंत्री मेसुत सिलमाज का निधन हुआ है, वह किस देश के प्रधानमंत्री थे, बताइए जरा। चलिए बताइए जरा, जो आपके मेसुत यिलमाज किस देश के प्रधानमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है? चलो बताओ जरा। टर्की, यूएई, चाइना, जापान। जल्दी जल्दी बताइए। मेसुत यिलमाज, मेसुत यिलमाज का निधन हुआ, वो कौन से देश से बिलोंग करते थे? देखिए बच्चे, वह टर्की के बिलोंग करते थे। कौन से देश से बिलोंग करते थे? टर्की देश से बिलोंग करते थे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, वो क्या है देखिए, which country successfully test fire BrahMos missile from Sukhoi thirty M K I? Sukhoi thirty M K I से कौन से देश ने ब्रह्मोस मिसाइल का परीक्षण कर लिया है? चाइना, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश। चार ऑप्शन आपके पास हैं, जरा उत्तर देकर बताइए। समय आपके पास है दस पंद्रह सेकंड। कमेंट करके जरा बताइए, आपके कमेंट्स को मैं पूरी पैनी नजर से देख रहा हूं, पैनी नजर, पास की गिद्ध नजर है। बताओ जरा। देखिए बच्चे, ब्रह्मोस मिसाइल इंडिया के द्वारा, किसके द्वारा? इंडिया के द्वारा प्रशिक्षण किया गया है। देखिए ये आपकी जो ब्रह्मोस मिसाइल है यह क्रूज मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है? एक क्रूज मिसाइल है बच्चे, ठीक है। क्रूज मिसाइल क्या होती है? जो मिसाइल जमीन से पहले सीधी उड़ती है, उसके बाद फिर ऐसे चली जाती है, फिर निशाने पर जाके लगती है, उसे कहते हैं क्रूज मिसाइल। एक होती है ऐसे जाने वाली पैराबोला में, उसे हम कहते हैं बैलिस्टिक मिसाइल। तो यह क्रूज मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल। इसके तीनों वर्जन मौजूद है, लैंड से अटैक करने वाला, हवा से अटैक करने वाला और सी से अटैक करने वाला। तो ये आपका हवा से मार करने वाला सुखोई थर्टी एम के आई जो कि रशिया बेस्ड फाइटर जेट है उसके द्वारा है, ठीक है बच्चे। ये ब्रह्मोस मिसाइल असल से भारत और रशिया द्वारा मिलकर संयुक्त रूप से तैयार की गई है, लेकिन केवल भारत ही इसे इस वक्त इस्तेमाल करता है। ये दुनिया की आज तक की सबसे बेहतर और घातक क्रूज मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल। ये दो नदियों के, दो आपके जो बड़ी बड़ी नदियां हैं उनके नाम से बनी है, रिवर से। एक है ब्रह्मपुत्रा, एक है नदी किसकी, रशिया देश में एक बड़ी नदी है बच्चे, उससे मिलकर बनी है, ठीक है। क्या? ब्रह्मोस, ब्रह्मोस, ठीक है बच्चे। इसकी जो स्पीड है मैक्स, मैक थ्री से ज्यादा की स्पीड है इसकी, ठीक है। ये रैमजेट पर चलने वाली मिसाइल है। भारत की तरफ से डीआरडीओ ने इसका परीक्षण किया था, ठीक है, ठीक है बच्चे। एक तो ब्रह्मपुत्र नदी और दूसरी मैस्कोवा नदी है रशिया की, जिसके नाम पर इसका नाम रखा गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वो क्या कहता है, Which organization has sanctioned rupee 85 crore IRDF loan to Goa government? किस संगठन ने गोवा सरकार को पचासी करोड़ रुपए के आईआरडीएफ ऋण को मंजूरी दी है, बताइए जरा। आईआरडीएफ ऋण को मंजूरी दी है, बताइए जरा। चलिए कमेंट करके बताइए। आईआरएफ, ठीक है बच्चे, IRF rural infrastructure development fund. कौन सा आईआरएफ क्या है? रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, जो गांव के स्तर पर बुनियादी ढांचे का डेवलपमेंट करना है उसके फंड के लिए ये सैंक्शन किया गया है। पचासी करोड़ रुपया कौन से संगठन के द्वारा दिया गया है, बताइए जरा। देखिए बच्चे, जो आपका नाबार्ड बैंक है, कौन सा बैंक है? जो आपका नाबार्ड बैंक है उसके द्वारा किया गया है बच्चे, ठीक है। किसके द्वारा किया गया है? जो आपका नाबार्ड बैंक है, जो आपका नाबार्ड बैंक है उसके द्वारा किया गया है बच्चे, ठीक है। ये नाबार्ड बैंक असल में national, national board of agriculture और rural development, national board of, national bank for agriculture and rural development है, ठीक है बच्चे। National bank for agriculture and rural development है, जिसका गठन उन्नीस सौ बयासी में किया गया था बच्चे। ये मुख्य तौर पर जैसे कि कोई भी बैंक को एक कोटा दिया जाता है, ठीक है बच्चे, उस कोटे के अंतर्गत एक खर्चा मतलब ब्याज देना होता है उनको, लोन। अगर वो लोन नहीं देता है तो वो सारा पैसा नाबार्ड के पास जाता है। नाबार्ड से गांव के स्तर पर या फिर एग्रीकल्चर के स्तर पर, कृषि के स्तर पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करना होता है उसमें इन्वेस्ट करता है बच्चे, ठीक है। और कई प्रकार से इसे गवर्नमेंट की ग्रांट्स भी मिलती है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से भी कई प्रकार की ग्रांट्स होती हैं जो संधि के तहत ली जाती हैं, ठीक है बच्चे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, who launch green Delhi app to redress pollution complaint. Pollution की कंप्लेंट का निवारण करने के लिए एक ग्रीन ऐप किसके द्वारा लॉन्च की गई है? ग्रीन ऐप कमेंट करके बताइए, मैं आपके कमेंट्स को देख रहा हूं। आज मेरा गला पूरा कुर्सी पर बैठा हुआ है, इसलिए ज्यादा मेरे को परेशान मत करना। देखिए बच्चे, अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है उनके द्वारा ये किया जा रहा है बच्चे, ठीक है, उनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। ये दिल्ली की सरकार को मुख्य रूप में मदद करेगा ये तय करने के लिए कि वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं। चलिए चलते हैं। India's first solar power miniature train launch in which state? बताइए जरा, भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित लघु रेलवे किस राज्य में शुरू की गई? बताइए जरा, इंडी भारत की पहली सोलर पावर मिनिएचर ट्रेन किस राज्य में लॉन्च की गई? भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित लघु रेलगाड़ी किस राज्य में लॉन्च की गई? बताइए जरा। First solar powered miniature train कौन से राज्य में लॉन्च की गई है? बताइए जरा। देखिए बच्चे, ये जो आपका केरल राज्य है बच्चे, ठीक है, केरल राज्य के वेली टूरिस्ट विलेज है जो, वहां से शुरू की गई है। वेली टूरिस्ट विलेज वहां का एक गांव है, वहां से इसकी शुरुआत की गई है आपकी सोलर पावर ट्रेन की, जो भारत की सबसे पहली सोलर पावर ट्रेन है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा भारत में वेजिटेबल ट्रेन को भी संचालित किया गया है, ठीक है बच्चे, ये आपको बात पता होनी चाहिए। चलिए, where did the super typhoon Goni hit recently? जो आपका चक्रवात होता है, ठीक है बच्चे, चक्रवात होता है, जैसे भारत में इसे ट्रॉपिकल साइक्लोन कह सकते हैं, इसे कुछ इलाकों में टाइफून के नाम से भी जाना जाता है, हरिकेन भी कहते हैं कुछ इलाकों में। जो ये टाइफून है गोनी, वो हाल ही में उसने कौन सी जगह को जाके टकराया है, बताइए जरा। Goni typhoon hit recently to which place? जल्दी बताइए ये गोनी टाइफून। देखिए बच्चे, साउथ चाइना सी में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है उसको टाइफून कहते हैं। ये फिलीपाइंस से जाकर टकराया है। फिलीपाइंस देश कहां पे है? साउथ ईस्ट एशिया में, इंडोनेशिया के साथ ही है ये देश, ठीक है बच्चे। दक्षिणी पूर्वी एशिया में ये आता है आपका कौन सा देश, ठीक है बच्चे। चलिए, which country approved sale of armed drones to Taiwan? किस देश ने ताइवान को सशस्त्र ड्रोन की बिक्री को मंजूरी दी, बताइए जरा। Which country approved sale of armed drones to Taiwan? किस देश ने ताइवान को सशस्त्र ड्रोन की बिक्री को मंजूरी दी, बताइए जरा। Which country approved sale of armed drones to Taiwan? Taiwan को ड्रोन्स क्या होते हैं? जो कंप्यूटराइज्ड उड़ने वाले जहाज होते हैं, उसमें पायलट्स के बैठने की जरूरत नहीं होती। आर्म्ड ड्रोन्स का मतलब क्या होता है? जो अटैक कर सकते हैं, एक सर्वेलेंस के लिए होते हैं, निगरानी रखने के लिए होते हैं, एक अटैक करने के लिए होते हैं। बताइए जरा, ताइवान को दिए हैं। ताइवान कौन है बच्चे? ताइवान साउथ चाइना सी में एक आइलैंड है, ठीक है, जिसके ऊपर चाइना अपना कब्जा बताता है वन चाइना पॉलिसी के अंतर्गत, और भारत भी इससे संबंध बना रहा है, बाकी देश भी इससे संबंध बता रहे हैं। बताइए उसे आर्म्ड ड्रोन्स कौन दे रहा है ताइवान को? जल्दी कमेंट करके बताइए कि ताइवान को आर्म्ड ड्रोन्स देने का कार्य कौन से महानुभाव कर रहे हैं। देखिए, अमेरिका ताइवान को आर्म्ड ड्रोन्स दे रहा है, ठीक है। US, US giving armed drones to Taiwan. Hello, देखिए बच्चे, ये जो ड्रोन्स दे रहे हैं M Q nine B drones दे रहे हैं बच्चे, ठीक है। M Q nine B type के जो ड्रोन्स हैं वो डोनाल्ड ट्रंप उनको दे रहे हैं। चलिए, अब डोनाल्ड ट्रंप का तो पता ही है, अब आपको हार जो बिडेन अब जाकर बने हैं क्या वहां के राष्ट्रपति। ठीक है, दो सौ चौरासी सीट्स मिली हैं उनको, दो सौ सत्तर के बहुमत से ज्यादा। बेचारे ट्रंप तो दो सौ चौदह पे फंसे रह गए, बताओ। अभी हालांकि वो कह रहे हैं कि यहाँ पे गड़बड़ है, वहां पे गड़बड़ है, डाटा भी निकल कर आया है कहीं जहां पर रजिस्टर्ड वोट से ज्यादा वोट पड़ी है, देखो क्या बनता है अब। चलिए, how many Indian cities will face water risk by twenty fifty? twenty fifty तक कितने भारतीय शहर जल जोखिम का सामना करेंगे? How many Indian cities will face <coughs> water risk by twenty fifty? बताइए। Indian cities will face water risk by twenty fifty. देखिए बच्चे, कहना है कि कुल तीस ऐसे शहर होंगे, कुल तीस ऐसे शहर होंगे जो कि दो हज़ार पचास तक बहुत ज्यादा जिसको पानी का खतरा हो जाएगा। किसका कहना है? वर्ल्ड वाइड फंड का ये बात कहना है। किसका कहना है? वर्ल्ड वाइड फंड का ये बात कहना है। ठीक है बच्चे, कि तीस शहर भारत के खतरे में होंगे। ठीक है, जैसे कि दिल्ली, जयपुर, इंदौर, अमृतसर, पुणे, श्रीनगर, कोलकाता, बेंगलुरु, <coughs> मुंबई, कोझिकोड, विशाखापट्टनम, ऐसे सारे रीजन्स खतरे में होंगे। चलिए, <coughs> जहां पर पानी का <coughs> संकट आएगा पीने का। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वो क्या है? Which country's naval ship is to provide food aid to Sudan? बताइए, सूडान को खाद्य सहायता प्रदान करने के लिए किस देश का नौसेना जहाज पहुंचा? बताइए जरा। Which country's naval ship is to provide food aid to Sudan? Sudan, बताइए जरा, कौन से देश का समुद्री जहाज सूडान को खाने की खाद्य पदार्थों की सहायता प्रदान करने के लिए जा रहा है? अमेरिका, इंडिया, रशिया, यूएई, बताइए जरा। देखिए बच्चे, आपका इंडिया का एक जहाज है, ठीक है बच्चे, आपका इंडिया का समुद्री जहाज ये खाने की मोहम्मद मदद मुहैया कराएगा ऐरावत। ठीक है बच्चे, क्या होगा इसका नाम? <coughs> उसका नाम होगा आईएनएस ऐरावत। ठीक है बच्चे, क्या उसका नाम होगा? आईएनएस ऐरावत उसका नाम होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वो क्या है? Priyanka Radhakrishnan become the first Indian origin minister of which country? Priyanka Radhakrishnan, Priyanka Chopra मत समझ लेना, Priyanka Radhakrishnan become first Indian origin minister of which country? Australia, New Zealand, UK, USA, बताइए जरा।
प्रियांसा राधाकृष्णन। जल्दी बताइए बच्चे, प्रियांसा राधाकृष्णन असल में मूल रूप से भारत की हैं और ये न्यूजीलैंड में जाकर बस गई थी, बाद में न्यूजीलैंड की अब मंत्री बनी है, पहली इंडियन ओरिजिन मिनिस्टर। ठीक है बच्चे, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वो क्या है? Who is the author of the world's first scientific book bye bye corona? जो विश्व की पहली वैज्ञानिक पुस्तक है जिसका नाम है बाय बाय कोरोना, उसके लेखक कौन है बताइए जरा। जो सबसे पहली विश्व की, कमेंट करके बताइए जरा जोर शोर से, बताइए जरा कौन से व्यक्ति ने ये बाय बाय कोरोना नाम की पुस्तक लिखी है? कोरोना बाय बाय, जैसे गो कोरोना गो का नारा दिया था आपके देश के एक मंत्री ने, उसी प्रकार से बाय बाय कोरोना की एक बुक आई है। देखिए बच्चे, चलिए बच्चे, डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव, ठीक है बच्चे, डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव, ठीक है, मतलब अभी आप भी तो मेहनत कर रहे हैं ना, कलम उठा के मेहनत कर रहे हैं, उसी प्रकार से डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव ने बाय बाय कोरोना नाम की ये बुक लिखी है बच्चे, ठीक है। अब तुम भी बाय बाय कोरोना नाम की बुक लिख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which nations army launch indigenous mobile application Sai. किसी एक देश की आर्मी ने एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम क्या है? साई। ठीक है बच्चे, अभी नीचे है ऑप्शंस, मैं ऊपर लिख दूंगा। ठीक है बच्चे, मैं बड़ा कर देता हूं इसको। देखिए, India, China, Russia, B C D. अब बताओ कौन से देश की सेना ने साई नाम की एप्लीकेशन लॉन्च की है, बताइए जरा। साई नाम की एप्लीकेशन, साई मोबाइल ऐप।
देखिए बच्चे, आपके इंडिया आपके इंडिया की आर्मी ने, ठीक है, आपकी इंडियन आर्मी ने लॉन्च की है साई एप्लीकेशन, ठीक है बच्चे। <clears throat> ये क्या है, जैसे आपका व्हाट्सएप है या फिर आपका टेलीग्राम है, व्हाट्सएप और टेलीग्राम की तरह ही ये एक एप्लीकेशन है बच्चे, ठीक है। व्हाट्सएप और टेलीग्राम की तरह ही ये एक एप्लीकेशन है बच्चे, ठीक है। व्हाट्सएप और टेलीग्राम की तरह ही ये काम करती है। मैसेजिंग ऐप है ये एक प्रकार की, ठीक है बच्चे, ठीक है। ये एक प्रकार की मैसेजिंग ऐप है, सिक्योर मैसेजिंग ऐप है जो इंडियन आर्मी द्वारा लॉन्च की गई है, ठीक है बच्चे। जो आपका सर्ट ग्रुप है उसके ऊपर वो काम कर रहा है बच्चे, ठीक है। इसके बारे में अगर आप कोई इंफॉर्मेशन दे सकते हो तो बताइए जरा, मैं देख रहा हूं आपके कमेंट्स। इसके अंतर्गत एंड टू एंड इंस्क्रिप्शन होगा, ठीक है बच्चे, मतलब बहुत ज्यादा हाई सिक्योरिटी इसके अंतर्गत होगी। इसको आर्मी का साइबर ग्रुप, ठीक है, इंटेलेक्ट, ये सब चीजें जाके हैंडल करेंगे, ठीक है जी। ये हमारे देश की पहली एक मैसेजिंग ऐप होगी। देखिए बच्चे, इसको किसके द्वारा अपना बनाया गया है? साई शंकर एक कोलोनल है बच्चे, क्या है? कोलोनल साई शंकर, कोलोनल साई शंकर द्वारा, कोनोलल हो रही, कोलोनल साई शंकर जो राजस्थान में डेप्यूट थे उनके द्वारा बनाया गया था। बाद में इसे आर्मी के स्टैंडर्ड्स पर अपग्रेड किया गया। चलिए बच्चे चलते हैं आगे, <coughs> चलते हैं। Which state CM Chandrashekhar Rao launch Dharani portal? Dharani portal कौन से राज्य के मुख्यमंत्री जिनका नाम है चंद्रशेखर राव द्वारा लॉन्च किया गया? धरनी पोर्टल बताइए जरा। चलो, धरनी पोर्टल, धरनी पोर्टल, गया है। और इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत पता नहीं पिछली रिकॉर्ड हुई। देखिए बच्चे, मेरे को लगता थोड़ी सी प्रॉब्लम ना आई हो, मैं दोबारा बता रहा हूं एक बार कि देखिए जो आपके तेलंगाना राज्य है, तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा धरनी पोर्टल लॉन्च किया गया है। आपके जितने भी लैंड रिकॉर्ड्स होते हैं, जमीन खरीदते हैं बेचते हैं, ये सारे उनसे संबंधित होते हैं। ये प्लॉट खरीदना है, ये सारा रिकॉर्ड किसने खरीदा किसने बेचा, ये सारे रिकॉर्ड इसके ऊपर चढ़ेंगे और खरीद बेच भी इसी के द्वारा होगी, इसीलिए इस पोर्टल को लॉन्च किया जा रहा है। ठीक है, ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात कि ये जो पोर्टल लॉन्च कर रहे हैं हम, ये जो पोर्टल लॉन्च कर रहे हैं, अगर इसके अंतर्गत कोई फ्रॉड होता है या फिर कोई फ्रॉड करता है तो उसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की बात भी की गई है इस धरनी पोर्टल के अंतर्गत। ठीक है बच्चे, ये धरनी पोर्टल बनाया किसने, क्या आप बता सकते हैं कि ये धरनी पोर्टल बनाया किसने है? बता सकते हैं आप कि ये धरनी पोर्टल बनाया किसने है? मतलब करप्शन फ्री, हैसल फ्री प्रकार का ऑप्शन दिया है सरकार ने अपने लोगों को। ठीक है, और जो भी इसका मिसयूज करता है उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन भी सरकार ले रही है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है वो क्या है, जो आपका फेनी ब्रिज है वो कौन से दो देश, दूसरे कौन से देश को भारत के साथ कनेक्ट करता है? फेनी ब्रिज भारत को किस देश से जोड़ रहा है, बताइए जरा। फेनी ब्रिज बताइए, जल्दी बताइए जरा इसका आंसर। देखिए बच्चे, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार। देखिए बच्चे, जो फैनी ब्रिज है वो आपका बांग्लादेश के अंदर है बच्चे, ठीक है। किसके साथ जोड़ रहा है भारत को? बांग्लादेश के साथ जोड़ रहा है बच्चे, ठीक है। ये भारत को किसके साथ जोड़ रहा है? बांग्लादेश के साथ जोड़ रहा है, ठीक है। ये आपका कौन कौन सी जगह को कनेक्ट करेगा समझिए जरा। ये आपका फैनी ब्रिज असल में फैनी नदी के ऊपर बनाया जाना है। किसके ऊपर बनाया जाना है? फैनी नदी के ऊपर बनाया जाना है। ये आपका जो त्रिपुरा राज्य होगा, कौन सा राज्य होगा? त्रिपुरा राज्य भारत का, उसको चिटागोंग, चिटागोंग जो कि बांग्लादेश के अंदर है, इन दोनों को ब्रिज के माध्यम से कनेक्ट करेगा। फैनी नदी जो कि आपकी त्रिपुरा में है, ठीक है बच्चे, फैनी नदी जो आपकी त्रिपुरा और बांग्लादेश में बहती है, ठीक है बच्चे, तो आपकी जो फैनी नदी के ऊपर बनेगा कौन सा ब्रिज? फैनी ब्रिज। और ये फैनी ब्रिज भारत का त्रिपुरा राज्य और बांग्लादेश का चिटागोंग, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करेगा। सबसे पहली बात। दूसरी बात, इस फैनी ब्रिज को मैत्रेय ब्रिज भी कह रहे हैं, मैत्रेय सेतु, ठीक है बच्चे। मैत्री मतलब मित्रता, ठीक है बच्चे, मैत्री का मतलब क्या होता है? मित्रता होती है, तो इसे मैत्री सेतु का नाम भी दिया जा रहा है बच्चे, ठीक है। ये ब्रिज कुल 116 किलोमीटर <clears throat> ये कुल 116 किलोमीटर लंबा होगा। इस ब्रिज की लंबाई कुल 116 मीटर होगी, ठीक है बच्चे। अगर आप इसके बारे में कुछ बता सकते हैं तो मैं आपके कमेंट्स लेने के लिए भी तैयार हूं। ये एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है बच्चे, फैनी रिवर ट्रांस बाउंड्री, एक देश से दूसरे देश पर जाने वाली रिवर है बच्चे। <clears throat> बताइए जरा।
और ये फैनी बीज आपका बंगाल की खाड़ी में गिर रही है, ठीक है बच्चे, और इसकी ट्रिब्यूटरी है मुहुरी रिवर। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है बच्चे। चलिए, ये आपकी फैनी रिवर जो आपकी साउथ त्रिपुरा है, जो आपका दक्षिणी त्रिपुरा है, त्रिपुरा का दक्षिणी भाग है। असल में जो आपका त्रिपुरा राज्य है ना, वो तीन ओर से बांग्लादेश से ही घिरा हुआ है, एक तरफ से केवल जुड़ा हुआ है मिजोरम और असम से, ठीक है बच्चे। आपका असम एक ऐसा राज्य है <clears throat> नॉर्थ ईस्ट का, <coughs> सॉरी, नॉर्थ ईस्ट का असम एक ऐसा राज्य है जो नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्यों को अपने साथ जोड़ता है, चाहे अरुणाचल प्रदेश हो, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है बच्चे, इधर आपका मेघालय, नीचे से आपका त्रिपुरा। लेकिन त्रिपुरा असम के साथ तो जुड़ता है, साथ में थोड़ा सा मिजोरम के साथ भी बॉर्डर बनाता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपका भारत का एक ऐसा राज्य है जो तीन ओर से किसी विदेशी कंट्री, किसी विदेश, किसी दूसरे देश की ओर से घिरा हुआ है। देखिए जरा समझिए, इस प्रकार से बॉर्डर जाता है, इस प्रकार से बॉर्डर जाके नीचे कुछ इस प्रकार से होते ऐसे ऐसे करके जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो त्रिपुरा है, तो यहाँ आपका सारा का सारा बांग्लादेश जा रहा है ऐसे करके, ठीक है। ये एक सेकंड रुको, दोबारा बनाना पड़ेगा। ऐसे करके कुछ जा रहा है आपका त्रिपुरा, ठीक है बच्चे। तो यहां से ऊपर की ओर आता है, ठीक है बच्चे। तो यहां पे आपका से सारा का सारा बांग्लादेश है, जिसका बॉर्डर आगे जाकर बांग्लादेश का बॉर्डर म्यांमार से भी जुड़ता है। तो ये तीनों ओर से, अगर ये बांग्लादेश है तो तीनों ओर से ये किससे घिरा हुआ है बच्चे? ये तीनों ओर से त्रिपुरा राज्य आपका बांग्लादेश से घिरा हुआ है, एक तरफ से आसाम और इधर से मिजोरम से जुड़ा हुआ है आपका त्रिपुरा। तो त्रिपुरा को कनेक्ट करना वैसे वाटरवेज के माध्यम से भी भारत जोड़ रहा है इस इलाके को, जिससे कि बांग्लादेश जैसे इलाके का फायदा उठाकर ट्रांसपोर्ट भी बेहतर तरीके से किया जा सके। फॉर एग्जांपल अगर हमें जाना है तो चिकन नेक है, छोटी सी तो गर्दन है जो वेस्ट बंगाल वाली है, जो हमें नॉर्थ ईस्ट से जोड़ती है, तो बांग्लादेश के माध्यम से भारत जुड़ना चाहता है बंगाल के साथ और नॉर्थ ईस्ट के साथ। चलिए, which company launch RuPay festival carnival? जो रूपे फेस्टिवल कार्निवल है वो किस कंपनी ने लॉन्च किया है? <clears throat> रूपे कार्निवल फेस्टिवल किस कंपनी ने लॉन्च किया है, बताइए जरा। चलिए बताइए, RuPay carnival festival, RuPay carnival festival <clears throat> वह किस कंपनी ने लॉन्च किया है?
RuPay carnival festival बताइए जरा। देखिए बच्चे, कार्निवल फेस्टिवल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये एनपीसीआई द्वारा लॉन्च किया गया है। एनपीसीआई क्या है? National payment corporation of India. इसी national payment corporation of India के द्वारा यूपीआई बनाया गया है, यूनिफाइड पेमेंट सर्विस, जिसके अंतर्गत हम भीम जैसे एप्लीकेशंस को लॉन्च करते हैं, यूज करते हैं। और आप जो गूगल पे इस्तेमाल करते होंगे वो भी भीम के एनपीसीआई से पास होकर जाता है। और उसके बाद आजकल जो व्हाट्सएप, जो व्हाट्सएप पे शुरू हुआ है भारत में, उसके अंतर्गत की भीम की यूपीआई पेमेंट सर्विस ही चलती है। सबसे पहली बात। दूसरी बात, ये कार्निवल फेस्टिवल होता क्या है? कार्निवल फेस्टिवल, कार्निवल फेस्टिवल अक्सर फरवरी और मार्च के महीने में मनाया जाता है, सबसे पहली बात। और ये कार्निवल फेस्टिवल होता क्या है? कार्निवल फेस्टिवल वाले दिन में एक तरह की परेड होती है, जैसे आज़ादी वाले दिन एक तरह की परेड होती है, लेकिन इस परेड में, जो कार्निवल फेस्टिवल वाली परेड में कॉस्ट्यूम्स पहनते हैं अलग-अलग रंगों के, मास्क पहने जाते हैं अलग-अलग रंगों के। इन कॉस्ट्यूम्स और मास्क को पहनकर यह फेस्टिवल मनाया जाता है। अब एनपीसीआई का क्या उद्देश्य है रुपए को बढ़ाने का? हम जानते हैं कि हमारे पास जो एटीएम कार्ड होते हैं, आपके पास भी एटीएम कार्ड हो गया, आपके पास नहीं हो गया पापा के पास हो गए, नहीं तो मम्मी के पास हो गए, नहीं तो आपके पास तो होंगे ही। <clears throat> उस पेटीएम, उस एटीएम कार्ड के ऊपर अक्सर लिखा होता है दूसरी दूसरी कंपनियों के नाम, किसी के ऊपर वीजा लिखा होगा, किसी के ऊपर मास्टर कार्ड लिखा होगा, ठीक है। वो एक प्रकार की पेमेंट सर्विस गेटवे होता है जो इन एटीएम कार्ड को किसी को भी पैसे देने में मदद करता है, उसके बदले वो कुछ चार्जेस लेता है। तो रुपे भी उसी प्रकार से एक पेमेंट गेटवे है, वीजा की तरह या मास्टर कार्ड की तरह, ठीक है बच्चे। तो रुपे को बढ़ावा दे रहा है भारत, पूरे भारत, मतलब भारत की सरकार या कंपनियां भारत में और विदेश में, ठीक है। कुछ विदेशी देशों में जैसे सऊदी अरेबिया, यूएई में कुछ लॉन्च भी किया गया है। तो रुपे कार्ड है जो, इस रुपे कार्ड का, ये रुपे कार्ड भी एनपीसीआई द्वारा ही लॉन्च किया गया है। तो इस रुपे कार्ड का ये कार्निवल लॉन्च किया गया है इसको प्रमोट करने के लिए भारत में बड़े स्तर पर, ठीक है बच्चे। इसके अंतर्गत आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा अमेजोन के ऊपर अगर आप कोई ग्रेट फेस्टिवल करते हो, या और भी कई प्रकार के इनके आपको क्या दे रहे हैं, कम से कम पैंसठ प्रतिशत तक के, कम से कम पैंसठ प्रतिशत तक के आपको डिस्काउंट मिल रहे हैं, अप टू 65% अलग अलग जगह पे। क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि एनकरेज कर रहे हैं कि जो भी लोग वीजा या मैस्ट्रो कार्ड को इस्तेमाल करते हैं उसको हटाकर लोग रुपे कार्ड का इस्तेमाल करें ताकि देश का पैसा देश में ही रह जाए। क्या ये आप बात को समझ चुके हैं कि नहीं समझ चुके हैं, बताइए। ठीक है बच्चे, ये ई कॉमर्स में ये एक तरह का कोविड के चलते भी आपका पहल कह सकते हैं, जैसे कि कैश देते हो तो कोरोना आ सकता है, अगर रुपए से पैसे दे दोगे तो कोरोना आने का खतरा कम हो जाएगा, ये भी एक कारण कह सकते हो, सेफ और अच्छे तरीके से देने का। ठीक है, अमेजॉन, स्विगी, सैमसंग और और भी कई ई कॉमर्स मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की कंपनियों के ऊपर ये सर्विसेज आपको दी जा रही है बच्चे। ठीक है, <clears throat> तो एक सेकंड रुकिए जरा, है एक सेकंड के लिए रुकिए। तो, तो बच्चे क्षमा चाहता हूं, हो जाता है कभी कभार ऐसे। ठीक है बच्चे, अब क्वेश्चंस का जो हमारा तीन दिन का मैंने सेशन बोला था कि हम करेंगे, आज का वो सेशन यहीं पर कंप्लीट होता है। ठीक है बच्चे, तो इस सेशन को कंप्लीट करने के बाद अब हम कल से क्या करेंगे, दोबारा अपना जो ज्योग्राफी के टॉपिक चल रहे थे उसके ऊपर डिटेल में करेंगे। तो अगर आपको लग रहा हो कि यार तीन दिन हो गए क्वेश्चन कर करके बोर हो गए, कुछ और भी तो करवा दो, तो कल टॉपिक के लिए तैयार रहिएगा। तो Examपुर चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये क्लास होती है रोज़ शाम को सात बजे से आठ बजे, इसके बाद होती है आठ बजे से लेकर नौ बजे तक मंजीत सर की मैथ की क्लास, और उसके बाद होती है नौ बजे से दस बजे तक अवधेश सर की रीजनिंग की क्लास। तो बच्चे इसी के साथ मैं आपका DRDO MTS की क्लास में आने के लिए धन्यवाद करता हूं। रोज आइए क्लास को, चैनल को सब्सक्राइब करिए। क्वेश्चंस करना भी जरूरी है, लेकिन थ्योरी भी हम कर रहे हैं। Okay friends, bye bye.